हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित चौधरी चैनल का होस्ट आपका दोस्तों। आज मैं बताने वाला हूँ मुंबई यूनिवर्सिटी के First year engineering डिग्री के syllabus और बहुत सारे Tips मैं देने वाला हूँ। ओके, सो मुंबई यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड जितने भी कॉलेजेस हैं, मोस्ट ऑफ मुंबई, नवी मुंबई, थाने और कुछ रायगढ़ के कॉलेजेस सब जो है मुंबई यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। ओके, तो आप आपको एडमिशन प्रोसेस चालू हो चुका है, एडमिशन ले रहे हैं आप, तो आपको आपको syllabus की ज़रूरत पड़ेगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूँ कि First year engineering के सारे ब्रांचेस, कोई भी ब्रांचेस हो, उसके सारे पोर्शन कॉमन होते हैं, common for all branches for engineering. कोई भी आपने कोई भी इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया हो, C S, I T, mechanical, civil, automobile, biotech, biotech, biomedical या कुछ और, सबके जो syllabus है वो सेम होते हैं। और मैं ये अकेडमिक ईयर ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का ऑलरेडी हो चुका है, ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए मैं बता रहा हूँ। ओके, बट मैं आपको बता दूँ फ्रेंड्स कि टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में अब जो है अपग्रेड हुआ था syllabus, और उसके बाद मोस्टली ये जो अपग्रेड होता है वो सेवन टू एट इयर्स के बाद होता है। तो अब सेवन टू एट इयर्स तक यही चलने वाला है। अकेडमिक ईयर ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए मैं ये वीडियो बना रहा था और ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाले भी रेफर कर सकते हैं, सबके लिए यही है। और आपका आप स्कीम याद रख सकते हो, रिवाइज्ड कोर्स। ओके, जैसे कि आ, किसी ने एटीन नाइनटीन में जो है अपना किया है तो उनका रिवाइज टू थाउजेंड सिक्सटीन आता है। Okay, C B S G S आता है, C B S C S होता है, ये अलग अलग टाइप के रिवाइज स्कीम होते हैं। तो अकेडमिक ईयर नाइनटीन ट्वेंटी के बाद अभी जितने लोग भी इंजीनियरिंग करेंगे, अकेडमिक ईयर twenty twenty one, twenty one, twenty two, सबके लिए है रिवाइज two thousand nineteen C scheme. Okay, तो ये आपको थोड़ा सा जो है दिमाग में रखना है। चलिए, तो मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा, कुछ Tips भी दूंगा और मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि ये फुल टाइम कोर्स है, एट टू फोर या नाइन टू फाइव आपका कॉलेज का टाइमिंग होने वाला है, जिसमें दो प्रैक्टिकल्स होंगे टू टू आवर्स के daily. Okay, Monday to Friday, Saturday Sunday off होता है। Okay, and daily four to five lectures होने वाले हैं, तो फुल डे एकदम इंजॉय करके आप जो है स्टडी करो। ओके, सो फुल एंटरटेनमेंट के साथ आप स्टडी करो। It's not like you have to go nine to five, eight to four बस। ओके, सो हाँ, ये कुछ मैं बता दूँ, फर्स्ट, फर्स्ट वीक में आपका इंडक्शन प्रोग्राम होगा, जिसमें आपका ओरिएंटेशन प्रोग्राम होगा, आपको सब कॉलेज के बारे में डिटेल बताया जाएगा, सब्जेक्ट के बारे में डिटेल बताया जाएगा, टीचर्स के बारे में, फैकल्टीज़ के बारे में सब बताया जाएगा। ओके, पूरा डिटेल आपको बताया जाएगा। तो वो इंडक्शन प्रोग्राम होता है। उसके बाद आपका कॉलेज के सेशन स्टार्ट होता है, आपके ग्रुप्स बनाए जाते हैं, आपको बैच डिवाइड किया जाता है एंड ऑल। तो चलिए गाइज, अब फाइनली हम लोग आ चुके हैं जिसका आपको इंतजार था कि सर सेमेस्टर वन में कितने सब्जेक्ट होंगे, तो ये सारे सब आपके सब्जेक्ट है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एकदम क्लियर कर दूं कि बहुत सारे लोग को डाउट हो जाता है। सो, आपको एक सेमेस्टर में छः सब्जेक्ट्स होंगे। ओके, सिक्स सब्जेक्ट्स ओनली, उसमें थियरी और प्रैक्टिकल दोनों होता है। ओके, और जैसे मैंने बोला नाइनटीन ट्वेंटी वन में ये पोर्शन अपग्रेड हुआ है।
तो आपको ये छह सब्जेक्ट होंगे, engineering mathematics one, engineering physics one, engineering chemistry one, engineering mechanics, B double E इसे अभी कहा जा रहा है, पहले बी ट्रिपल ई कहा जाता था, बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। ओके, तो ये फाइव सब्जेक्ट्स होंगे जिसका आपका रिटर्न पेपर होगा। जैसे यहाँ पर लिखा है थियरी मीन्स रिटर्न पेपर आपका होने वाला है और साथ में उसके प्रैक्टिकल होंगे। तो ये प्रैक्टिकल यहाँ पर आपको दिया जाता है, ये देखिए अलग से आपको दिया गया है। ये सारे सब्जेक्ट्स के प्रैक्टिकल होने वाले हैं, जैसे engineering physics one, engineering chemistry one, engineering mechanics और बी डबल ई, इसका आपका जो है प्रैक्टिकल भी होगा। और एक और सब्जेक्ट है आपका, जैसे मैंने बोला आपका टोटल छह सब्जेक्ट है, तो पांच सब्जेक्ट आपके ये हो गए। ओके, हंड्रेड मार्क के ईच सब्जेक्ट आप ऐसा अज्यूम कर सकते हो हंड्रेड मार्क के, और उसमें क्रेडिट ही आया जाता है, आपका क्रेडिट सिस्टम अभी होता है, बट आप क्रेडिट आप नहीं समझोगे, आप no need to worry. Okay, आप जस्ट सब समझो कि हंड्रेड मार्क का ईच पेपर है, तो फाइव पेपर्स यहाँ पर हो गए। ओके, जिसका Exam Pattern क्या है मैं वो भी बताऊंगा। और एक सब्जेक्ट होगा ये वाला basic workshop practice, basic workshop practice one, ये वन जो है Sem 1 के लिए होगा और टू पार्ट टू में आएगा। हंड्रेड मार्क टोटली इसके ऊपर प्रैक्टिकल के ऊपर होगा, इसके प्रैक्टिकल के ऊपर ही होगा टोटल हंड्रेड मार्क। इसका कोई रिटर्न एग्जाम नहीं होता है गाइस। तो ये पांच पेपर का आपका रिटर्न एग्जाम होगा और ये सिक्स्थ वाला जो है फुल प्रैक्टिकल होता है, इसका रिटर्न प्रैक्टिकल दोनों भी होता है। तो चलिए पढ़ते हैं आगे उनके पैटर्न के तरफ। तो जैसे यहाँ पर एकदम सिंपल शॉर्ट पूरा एकदम टेबल बना के दिया गया आपको डिटेल में। ओके, तो चलिए देखते हैं। और ये ये क्या है गाइज मैं बता दूं, ये सब कोर्स का कोड होता है, हर एक सब्जेक्ट के कोर्स का कोड होता है वो है। तो ये इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स जैसे मैंने बताया आपको कि मैंने बताया आपको ऑलरेडी कि हंड्रेड मार्क का पैटर्न है, वो आप दिमाग में रखो। ओके, सो यहाँ पर देखिए आप जो एटी मार्क का ये पेपर होगा end sem exam, that is important, that is important. आपका जो रिटर्न एग्जाम फाइनल सेमेस्टर होगा, final semester mean sem one, जैसे कि नॉर्मली जो ये एग्जाम होती थी वो दिसंबर मंथ में होती थी, बट इस साल पैट कॉलेज ही लास्ट लेट स्टार्ट हुआ है तो लेट होने वाला है इसका। ओके, सो एटी मार्क का written paper at the end होने वाला है। एट द एंड जो होने वाला है that is most important. और जो भी थियरी वाले पार्ट है मैं बता देता हूँ, जैसे मैंने बोला हंड्रेड मार्क का आपका पूरा टर्म होने वाला है, तो एटी मार्क का written paper at the end and twenty mark का ओरल टर्म मार्क होता है, वो कैसे लेंगे हम मैं बताऊंगा आपको। ओके, देन सिक्सटी मार्क्स का जो है फिजिक्स का पेपर होगा, केमिस्ट्री का पेपर सिक्सटी मार्क का होगा, मैकेनिक्स का पेपर एटी मार्क का होगा, and basic electrical engineering that उसका पेपर एटी मार्क का ये होने वाला है। इस तरह ये पांच आपको रिटर्न पेपर देने हैं। ओके, यूनिवर्सिटी का पेपर होगा, कॉलेज का पेपर नहीं होता, यूनिवर्सिटी का पेपर होता है। ओके, यूनिवर्सिटी से पेपर रहता है, आपका एग्जाम सेंटर आपका कॉलेज ही होता है, no need to worry. Proper आपको हॉल टिकट वगैरह सब होगा, आपका एग्जाम का फॉर्म भी भरा जाएगा, जैसे बोर्ड का एग्जाम फॉर्म भरते हैं आप, ओके, वैसे आपका यूनिवर्सिटी का एग्जाम का फॉर्म भी भरा जाएगा, वो भी आपको एग्जाम के एक या दो महीने पहले आपको अपडेट किया जाता है। और हाँ, तो सर ये क्या है, जैसे मैंने बोला कि हंड्रेड हंड्रेड मार्क का है, तो ये बाकी जो मार्क्स है उसके इंटरनल असेसमेंट में होते हैं। जैसे हंड्रेड मार्क में एटी मार्क ये है, तो ट्वेंटी मार्क इंटरनल जो देना है उसका आपको इंटरनल एग्जाम होगा, जैसे यूनिट टेस्ट कैसे होता है आपका वैसा ही। तो ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क का दो यूनिट टेस्ट होंगे, ओके, मैथ्स में, बट।
उसको मैथ्स वन कहा जाता है। मैथ्स में उसका एवरेज करके आपको ओरल मार्क यहाँ पर दिया जाएगा। फिजिक्स का same fifteen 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 mark का दो इंटरनल यूनिट टेस्ट होगा, उसका एवरेज लिया जाएगा। सेम फॉर केमिस्ट्री उसका एवरेज लिया जाएगा। मैकेनिक्स का दो बार टेस्ट होगा, उसका मतलब आपका दो यूनिट टेस्ट होने वाला है और एक फाइनल सेमेस्टर होने वाला है। ओके तो पहले आपका पैटर्न कैसा था कि आप पूरा साल पढ़ते थे, लास्ट में एग्जाम होता था। यहाँ पर आपको छः महीने के अंदर ही सेमेस्टर वन का बोर्ड एग्जाम आ जाएगा, मीन्स यूनिवर्सिटी का एग्जाम आ जाएगा। और छः महीना मैं बोल रहा हूँ बट वो एक्चुअली फोर मंथ्स ही होता है। एंड बी डब्ल्यू का भी सेम, ये सारे दो बार यूनिट टेस्ट होंगे, ओके, प्रैक्टिस के लिए, ओके, और उनका एवरेज पकड़ के आपको ये ओरल मार्क्स में ऐड किया जाता है। फिर eighty plus twenty hundred mark, fifteen plus sixty, fifteen plus sixty, twenty plus eighty, twenty plus eighty, hundred mark. तो इस तरह से आपके पूरे मार्किंग के स्कीम है। नाइन्टी मार्क ओरल में आते हैं, थ्री सिक्सटी मार्क्स जो है रिटर्न में आते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि आपके अदर टर्म वर्क्स भी है, तो यहाँ पर देखिए, तो बाकी आपके अटेंडेंस वगैरह एंड ऑल जो भी होता है, आपको हर एक सब्जेक्ट का एक जनरल होगा। प्रैक्टिकल, जैसे मैंने बोला हर एक सब्जेक्ट का आपको प्रैक्टिकल होता है टू टू आवर्स का, एटलीस्ट एक सब्जेक्ट का एक प्रैक्टिकल आपका वन वीक में होगा। सो, ये फिर ये जो मार्क्स मिले आपको hundred plus term work twenty five add होगा, जो मैंने बताया आपको कि हाँ ये ओरल मार्क्स में ये सब सारे कंसिडरेशन किए जाते हैं। तो इस तरह से ये फाइनल स्कोर होता है। बट इसका आपका लेना देना आपके दिमाग में सिर्फ इतना होना चाहिए कि मेरा दो यूनिट टेस्ट होने वाला है, उसका एवरेज करके ये मार्क्स मिलेगा और रिटर्न पेपर इतने मार्क का होने वाला है, ओके, और ये ऐड होके हंड्रेड मार्क का होगा। खाली फिजिक्स और केमिस्ट्री सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव होता है। तो इस तरह से आपको पूरा कैरेक्टर करना है। और दूसरा जैसे मैंने बोला कि बी वर्कशॉप भी एक सब्जेक्ट है आपका, छह सब्जेक्ट होंगे, उसके भी पेपर, उसके भी पेपर का एग्जाम जो होगा स्कोर होगा वो आपके आ, आ, जो है आपके जब भी रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसमें आएगा। और उसके क्रेडिट्स आपके यहाँ पर क्या होता है कि जब भी आपको मार्कशीट मिलता है तो एक पहले आता है डिक्लेयर होने के पहले pdf आता है, उसमें आपके सब मार्क्स लिखे जाते हैं। बट जब मार्कशीट आता है, मार्कशीट में मार्क्स नहीं होता, क्रेडिट्स होते हैं। क्रेडिट्स हर एक सब्जेक्ट की क्रेडिट्स होते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए मैथ्स का क्रेडिट कितना है, फोर, फिजिक्स टू, टू, इस तरह से टोटल एटीन क्रेडिट्स है Sem 1 का, ओके। तो वो आपको हाँ थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा, जैसे जैसे आप इंजीनियरिंग स्टडी करोगे आपको समझ में आ जाएगा। और फुल इंजॉय करके आपको स्टडी करना है, जैसे मैंने बताया, बिकॉज फ्रेंड्स होंगे, ग्रुप्स बनेगा, ओके। Sem 2 का भी मैं सब्जेक्ट्स बता देता हूँ आपको, ओके, बट मैं इस वीडियो में स्पेशली Sem 1 को कैसे मैनेज करना है, कैसे हैंडल करना है, वो पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ विथ उसके सिलेबस के साथ, ओके। तो चलिए मैं Sem 2 का फटाफट सब्जेक्ट्स बता देता हूँ, ओके। तो डायरेक्ट सब्जेक्ट्स पे आ जाते हैं। Engineering mathematics two, engineering physics two, engineering chemistry two, engineering graphics, okay, engineering graphics करके है ये, ये हाँ मैं बताना भूल गया आपको कि फर्स्ट ईयर में बेसिकली आपको सारे जो Courses है, सारे Courses मैकेनिकल, C S I T ये सब वगैरह सबके थोड़े थोड़े इन्फॉर्मेशन आपको दिए जाते हैं ताकि आपको सारे फील्ड का बेसिक नॉलेज हो। तो यहाँ पर जैसे सी प्रोग्रामिंग मुझे याद आया, तो ये सी प्रोग्रामिंग इंजीनियरिंग ग्राफिक्स ये सिविल और मैकेनिकल से रिलेट करता है। ओके, प्रोफेशनल कम्युनिकेशन एथिक्स, तो आप जैसे कि आप इंजीनियर जो है आप इंजीनियरिंग कोर्स कर रहे हो, बट आपका एक प्रॉपर कम्युनिकेशन होना चाहिए, प्रोफेशनल वर्ल्ड में कैसे ट्रीट किया जाता है, क्या एथिक्स होता है, आप कुछ भी मशीन पे वर्क कर रहे हो या किधर भी कुछ इन्वेंशन कर रहे हो तो उसमें क्या ख्याल रखना पड़ता है कि एनवायरमेंटल को नुकसान हो नहीं हो, क्या हो, वो सब रिलेटेड ये सब्जेक्ट्स में आते हैं। तो ये छः सब्जेक्ट्स आपके हो गए Sem 2 के। और साथ में जैसे मैंने बोला कि इसका क्रेडिट देखिए आप कम है, फोर्टी मार्क्स का ही है। ओके, सो सिक्स एक और सब्जेक्ट आपको एज अ इम्पोर्टेंस है यहाँ पर वर्कशॉप, जो पूरा प्रैक्टिकल हुआ जैसे मैंने पहले बताया था। तो यहाँ पर ये सारे इसी सब्जेक्ट्स है। और दूसरा हाँ कि आपका रीज़न होगा सर मैथ्स क्यों, देखिए मैथ्स मोस्ट इंपॉर्टेंट इंजीनियरिंग में, इसलिए हर एक इनफैक्ट थर्ड ईयर तक आपको मैथ्स होगा, आप चाहे भी कोई भी ब्रांच में हो। Okay, maths one, maths two, maths three, maths four, इस तरह से। और फिजिक्स केमिस्ट्री आपको क्यों दिया गया है syllabus में, वो तो इंजीनियरिंग से रिलेट नहीं हो रहा है, तो इसलिए दिया गया है because physics chemistry आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है या आप डिप्लोमा किए तो डिप्लोमा में पढ़े रहेंगे। सो फिजिक्स केमिस्ट्री आप इजीली रिलेट कर सकते हो, इजीली रिलेट कर सकते। सो बेसिक वर्कशॉप प्रैक्टिस जो है वर्कशॉप पार्ट टू, इसका आपको यहाँ पर प्रैक्टिकल होने वाला है। तो चलिए जैसे मैंने सब्जेक्ट बता दिए, ओके, और इसका इसमें मैं डीप में नहीं जाऊंगा because same to के लिए मैंने अलग वीडियो का अरेंजमेंट किया है, वो मैं लेके आऊँगा। और खाली आपको ये याद रखना है ये हम लोग यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई का देख रहे हैं, first year engineering सबके लिए कॉमन होता है, कॉमन फॉर ऑल ब्रांचेस, और आपका syllabus है रिवाइज 2019। ओके, सो एक एक सब्जेक्ट करके हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले engineering mathematics, engineering mathematics, okay, so जैसे ये सब मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, मैं डायरेक्ट syllabus पे लेके जाता हूँ। हाँ, खाली एक मैं बता दूंगा कि मैथ्स का भी प्रैक्टिकल होता है, साइलैब या मैटलैब, ये सॉफ्टवेयर्स के नाम है, ओके, जिसके ऊपर मैथ्स के प्रैक्टिकल्स आपको होते हैं। ओके, तो वो आपको आपके टाइम टेबल में मैथ्स का भी प्रैक्टिकल होगा इन शॉर्ट। ओके, वो भी आपको करना होगा, वो भी आपको सीखना पड़ेगा। हाँ, वो आगे जाके मैकेनिक्स में बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है, मैकेनिकल्स इंजीनियरिंग के लिए। तो इस तरह इसी तरह से जैसे बी डबल ई है, वो इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेट करता है, उसका एक बेसिक सब्जेक्ट है। ओके, तो हर एक फील्ड का एक एक सब्जेक्ट बेसिक सब्जेक्ट दिया गया है आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स का डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं दूंगा। तो ये आपका चैप्टर का नाम है कॉम्प्लेक्स नंबर। यहाँ मैं पहले बता दूं कि गाइस आप जो इलेवन ट्वेल्थ में टेक्स्ट बुक सिस्टम पढ़ते थे, text book system means what, text book system means what कि फिजिक्स का सब्जेक्ट है, उसमें ट्वेंटी चैप्टर्स है, उसमें ही सब कुछ है, उसमें ही पर स्टडी करना है, बस बात खत्म। ओके, ऐसा यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर कोई टेक्स्ट बुक नहीं होता है। हर एक टॉपिक के लिए, हर एक टॉपिक के लिए, जैसे ये कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये टॉपिक के लिए आपको किसी और ऑथर का बुक, फिर दूसरे सब्जेक्ट के लिए किसी और ऑथर का बुक। ये मॉड्यूल्स मतलब जैसे कि आप पहले चैप्टर नंबर बोलते थे, यहाँ पर मॉड्यूल नंबर होता है। मॉड्यूल नंबर मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर एक मॉड्यूल है, hyperbolic function, okay, partial differentiation, differentiation आपने पढ़ा उसमें partial differentiation, application of partial differentiation, matrices, okay, then ये है अपना लीनियर इक्वेशन, एलपीपी आपने पढ़ा था, ओके। इस तरह से छह मॉड्यूल है। वो मॉड्यूल के अंदर ये सब टाइप ऑफ, ये जो 5.1 5.2 दिया है, यहाँ पर मैक्सिमम मिनिमम दिया है, ये टाइप ऑफ क्वेश्चंस है, ओके। जैसे कि आपने मैथ्स में पढ़ा था डिफरेंशिएशन है तो उसमें 10-11 एक्सरसाइज थे, हर एक एक्सरसाइज एक पर्टिकुलर फंक्शन पे या पर्टिकुलर टाइप ऑफ डेरिवेटिव पे रिलेट करता था। वैसे यहाँ पर दो दो, जैसे कि पार्शियल डिफरेंशिएशन है यहाँ पर, तो पहला partial differentiation function several variable composite function पे बेस है, दूसरा यूलर्स थ्योरम पे बेस है। तो इस तरह से हर एक जो चैप्टर है पर्टिकुलर टॉपिक पे बेस है, वो तीन टॉपिक या चार टॉपिक जो रहेगा उसके अंदर जो भी सम्स आते रहेंगे वो आपको पूरा प्रैक्टिस करना है। और यहाँ like it's like a open sea और आपको फिशिंग करनी है। ओपन सी में, ओपन रिवर में आपको फिशिंग करना है, कोई टेक्स्ट बुक नहीं है, कुछ भी नहीं है, ओके, सिर्फ Topics रहते हैं। सो आप कैसे स्टडी करने वाले हो सर, कैसे स्टडी करेंगे, नो नीड टू वरी, मैं बताऊंगा। मैथ्स के लिए तो मैं सब एकदम सिंपल बताऊंगा। यहाँ पर ये, और हाँ, ये रेफरेंस Books होते हैं, जैसे कि कोई टॉपिक इसमें, कोई टॉपिक जैसे कि यहाँ पर है एडवांस इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, यहाँ पर आपको डेरिवेटिव्स के बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। मैट्राइसेस के लिए चांद पब्लिकेशन का, मिस्टर शांति नारायण का बुक है, ओके। इस तरह से हर एक Topics के लिए पर्टिकुलर बुक होता है। बट हाँ, मैथ्स के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो यहाँ पर नहीं है, Kumbhojkar. Kumbhojkar is a best book for maths for whole engineering. जहाँ पे आप सेम थ्री सेम फोर या आप थर्ड ईयर में जाओगे, वहाँ पर भी मैथ्स के लिए कुंभोजकर का बुक फेमस है, जो यहाँ पर रेफरेंस बुक में नाम नहीं है। ऐसे मैं हर एक सब्जेक्ट के लिए मैं रेफर करके आपको बताऊंगा, ओके। सो ये सारे रेफरेंस बुक है, बट मैं जैसे मैंने बोला कि कुंभोजकर आप रेफरेंस करो। और वैसे हाँ, टाटा मैग्रॉ हिल जो है वो बेस्ट पब्लिकेशन होता है किसी भी बुक प्रेफर करने के लिए, बट मैथ्स के लिए I will recommend Kumbhojkar, okay. Kumbhojkar best book है, ओके। और बहुत सारे बुक स्टोर्स है, ओके। हर इंजीनियरिंग के Books हर जगह नहीं मिलते, जैसे कि गोरेगांव में आ, है, हर जगह जो बुक डेपोट होता है वहाँ पर आपको Books मिलेंगे, जैसे दादर में है, फिर गोरेगांव में है, ओके, संतोष अग्रवाल, ये सब Books, वो सॉरी बुक स्टोर्स के नाम है, वहाँ पर आपको इंजीनियरिंग के Books मिल सकते हैं, ओके। आप क्या अपने सीनियर्स से फ्रेंडशिप कर लो, वो आपको सब details दे देंगे अच्छे से, ओके। मैं भी आपको क्वेरी लेके आऊँगा, जो भी डाउट है आप पूछोगे तो मैं आपको उसके लिए लेके आऊँगा। तो ये मैंने मैथ्स का बताया, तो ये मैथ्स के ये Topics है, ये छः Topics आपको, ये छः छः चैप्टर आपको करना है Sem 1 के लिए, ओके। सो ये मैथ्स था, ओके। नेक्स्ट देखते हैं फिजिक्स। और मैंने बताना भूल गया, उसमें 80 मार्क्स का आपका रिटन पेपर होने वाला है मैथ्स में, और बाकी 20 20 मार्क का मैंने ऑलरेडी बताया आपको, दो यूनिट टेस्ट होंगे और उसके अकॉर्डिंग उसका एवरेज मार्क्स लेके ओरल में डाला जाएगा। Then engineering physics, engineering physics, physics 1, तो इसमें क्वांटम फिजिक्स आएगा first module, okay, second module, और इसके ये सब Topics है आपके स्क्रीन पे क्लियरली विजिबल है। ये सब टॉपिक आपको स्टडी करना है डिटेल में, ओके। आपको सो क्वांटम फिजिक्स ये फर्स्ट टॉपिक है, ओके, फर्स्ट मॉड्यूल है। इस तरह से छः मॉड्यूल होने वाले, छः मॉड्यूल है, ओके। सो फर्स्ट मॉड्यूल में क्वांटम फिजिक्स है, उसके ये सारे Topics है। तो आपको देखिए कैसा होता है कि बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पर ओके तो आपको जब ये सारे कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं ओके तो आपको रेफरेंस बुक करना पड़ता है यहाँ पर। ये रेफरेंस बुक है टाटा मैग्रॉ हिल का बेस्ट होता है रेफरेंस बुक ओके और चांद पब्लिकेशन का भी बहुत अच्छा Books होते हैं तो आपको हर एक टॉपिक के लिए अलग अलग बुक रेफर कर सकते हो ओके और जिसमें आपको डिटेल इंटरेस्ट हो वो आप करने के लिए। तो इस तरह से है ये फर्स्ट जो मैंने बोला क्वांटम फिजिक्स के ये सारे Topics है ओके सेकंड क्रिस्टलोग्राफी ये सारे Topics है semiconductors then interference with film okay next जो है interference in film NX interference in thin film okay और सरफेस टेंशन से रिलेटेड है सुपर कंडक्टर सुपर कैपेसिटर ये आपने पढ़ा था कुछ सेमीकंडक्टर्स में okay engineering material and applications okay और ये सब आपने जो है पार्ट टू में पढ़ा रहेगा ferromagnetism and magnetism and all तो ये सारे Topics में आपको डिटेल स्टडी करना है। तो फिजिक्स के लिए सर क्या रिकमेंड करोगे? देखिए, आपको नॉलेज लेने के लिए, ये डिटेल के बारे में कॉन्सेप्ट समझने के लिए ये सारे रेफरेंस बुक है। सबसे पहले मैं बता दूं कि बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, रेफरेंस बुक 800-900 पेज का होता है, उनको ऐसा लगता है कि ये पूरा का पूरा रेफरेंस बुक लेना है, हम लोग को पढ़ना है। ऐसा नहीं है। उसके अंदर जो भी Topics है, जो भी Topics आपको यहाँ पर दिए गए हैं, वो Topics आप उसमें सर्च करो इंडेक्स में, और सिर्फ वो टॉपिक उस बुक से पढ़ना। It's not like you have to cover complete book of 800-900 pages okay तो वो टॉपिक उसमें से प्रिपेयर करो बस, फिर दूसरे बुक के लिए दूसरा। और सब बोलोगे सर ये सारे रेफरेंस बुक हम लोग को बाय करने होंगे, नहीं, ये सारे रेफरेंस बुक जो है आपके कॉलेजेस में अवेलेबल होते हैं, कॉलेज के लाइब्रेरी में। लाइब्रेरी में आप two to three books issue कर सकते हो, two days three days refer करो, फिर बैक कर दो उनको। या आप एट आवर्स कॉलेज में ही होते हो, कॉलेज के टाइम पे ही आप लो, ओके, उसे रेफर करो, स्टडी करो, फिर उसको रिटर्न कर दो। तो इस तरह से रेफरेंस बुक का आप यूज़ कर सकते हो। और आप बाय क्या कर सकते हो, मैं बताऊँ, जैसे कि मैथ्स में कुंभोजकर मैंने बोला कि वो आप बाय कर सकते हो, ओके। एंड उसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए मैं आपको बोलूँगा टेक्निकल टेक्निकल पब्लिकेशन या टेकमैक्स पब्लिकेशन के जो Books होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, वो टॉय टॉपिक से रिलेटेड होते हैं और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो बनाया गया है। तो आप जो भी स्टडी करोगे कॉन्सेप्ट समझने के लिए वो रेफरेंस बुक का यूज़ करो, और जब आप एग्जाम के लिए स्टडी करोगे तो टेक्निकल या टेकमैक्स को आप रेफर कर सकते हो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये मैंने फिजिक्स का आपको बताया, ओके। देन नेक्स्ट केमिस्ट्री, हाँ फिजिक्स का जो पेपर आपका सिक्सटी मार्क्स का होने वाला है, ओके, और केमिस्ट्री का भी सिक्सटी मार्क्स का होने वाला है। इसमें Topics क्या क्या देखिए, atom, atomic and molecular structure, aromatic system, okay, intermolecular forces and critical phenomena, Gibbs phase rule, polymers, ये सारे आपको Sem 1 में आने वाले हैं। सबके बेसिक्स आपने ऑलरेडी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े, नो नीड टू वरी। खाली जो डिटेल आपको आगे पढ़ना है या इसका एप्लीकेशन पढ़ना है वो आपको स्टडी पढ़ाया जाएगा कॉलेज में। और हाँ, उन लोग बेसिक से ही आपको पूरा पढ़ाएंगे, no need to worry. Faculties are very good and very experience for engineering colleges, okay. तो नो नीड टू वरी, जब आपको फोकस करना है और हाँ लेक्चर अटेम्प्ट करना है सबसे इंपॉर्टेंट, ओके। और हाँ गाइज, मुंबई यूनिवर्सिटी में आपको 75% आपका जो है फर्स्ट ईयर में अटेंडेंस होना चाहिए, मिनिमम क्राइटेरिया है, तो उसका आप ज़रा केयर टेक करना, ओके, ध्यान रखना। तो ये सारे इंजीनियरिंग, हाँ, J N N Jain, J N N Jain chemistry का बेस्ट बुक है, रेफरेंस बुक, ओके, जिसमें आपको ऑलमोस्ट सब कुछ मिल जाता है। एक आध टॉपिक रह जाते तो वो आप विले इंडिया से रेफर कर सकते हो, ओके। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जैसे मैंने बोला टेक्निकल या टेकमैक्स को आप रेफर कर सकते हो। तो ये केमिस्ट्री का पोर्शन syllabus था, ओके। सिक्सटी मार्क का पेपर होता है, मैथ्स का एटी मार्क का, फिजिक्स केमिस्ट्री का सिक्सटी सिक्सटी मार्क्स का, और मैकेनिक्स का एटी मार्क का, ओके। मैकेनिक्स के लिए देखिए यहाँ पर Topics का क्या है, coplanar force, okay, resultant, equilibrium, okay, ये सब बीम्स। और ये मैकेनिक्स का कैसा है ना, पूरा बेस से आपको यहाँ पर सिखाएगा तो ये आपको समझेगा। तो कॉलेज के लेक्चर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिजिक्स केमिस्ट्री एक बार खुद हैंडल कर सकते हैं, but maths, mechanics, B double E, ये सब ऐसे कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट्स होते हैं इंजीनियरिंग के जो आपको लेक्चर अटेम्प्ट करना ही पड़ता है, तो ये आपको पूरा समझ में आएगा। और ये सब पूरा बेसिक्स है, आप फर्स्ट ईयर अच्छे से फोकस करोगे, ओके, तभी आपको आगे जाके प्रॉपरली समझ में आएगा, ओके, अदरवाइज बहुत डिफिकल्ट होने वाला है। So go to college, enjoy your lectures, understanding concept, enjoy that. Friction, kinematic of practical, kinematic of rigid body, okay, ये सारे Topics है यहाँ पर। सिक्स मॉड्यूल होंगे अगेन इसमें भी। और इसमें देखिए बहुत सारे Books का नाम दिया है, हिब्बर, जॉनसन, टाटा मैकग्रॉ का, सोम सीरीज, कुमार, ओके, ये सब सारे Books है। बट या मैकेनिक्स के लिए अग्रवाल बुक है, mechanics by Agarwal is a very good book, okay, you can refer that. और एक और पब्लिकेशन है, ओके, जो भी बहुत अच्छा है, आपको सीनियर से मालूम पड़ जाएगा, ओके। या मैं ट्राई करूँगा कि एक और मैं वीडियो लेके आऊँ जिसमें मैं आ, सिर्फ Books के बारे में बात करूँ कि कौन से Books रेफर कर सकते हैं हम लोग। बी डबल ई ये इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स का बेसिक सब्जेक्ट है। मैकेनिक्स मैंने बताया आपको सिविल और मैकेनिकल का बेसिक सब्जेक्ट है, ओके। और सी एस और I T का बेसिक सब्जेक्ट जो है वो आपको बी डबल ई में बहुत सारे पार्ट सी एस के भी आ जाते हैं थोड़े बहुत। I T का बेसिक मतलब कोडिंग प्रोग्रामिंग आपका सेम टू से स्टार्ट होगा, ओके। तो ये आपका बी डबल ई का सब्जेक्ट है, एटी मार्क का रिटर्न पेपर होने वाला है। इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स है। ये देखिए प्री रिक्वेस्टी का मतलब क्या होता है, ये सारे कॉन्सेप्ट आपको पहले से क्लियर होने चाहिए। डोंट वरी, कॉलेज में ये भी पढ़ाया जाता है स्टार्टिंग में, ओके, ताकि आपका बेसिक क्लियर रहेगा तभी तो आप आगे समझोगे। तो किरचॉफ्स लॉ, थेवेनिन्स थियरम, ये सारे चीज़ें हैं, बहुत पुराने सदियों से चले आ रहे हैं और बेसिक्स है ये बी डबल ई के आपको आने चाहिए, नॉर्टन थियरम, ओके। तो ये सारे DC circuit, AC circuit, three phase voltage, ये सारे आपके कॉन्सेप्ट है, ट्रांसफार्मर, इलेक्ट्रिकल मशीन्स और इसके इंटरनल Topics अंदर दिए हुए हैं। uh, मैं सिर्फ मेन मेन टॉपिक में पढ़ रहा हूँ। Principle of single phase, single phase induction, okay, ये सारे सिक्स मॉड्यूल है, ये सिक्स मॉड्यूल आपको कवर करने होंगे। और हाँ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या करना है मैं बताऊंगा कि आप क्या करो, लास्ट के टू टू थ्री इयर्स के क्वेश्चन पेपर ले लो, ओके, टू टू थ्री इयर्स नहीं मतलब टू टू थ्री पेपर, मतलब अगर आप एक ईयर में टू सेम होता है, ओके, तो वो पेपर उठाते हो तो आपको चार पांच पेपर भी अगर पास के उठाओगे तो आपको मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे जो हर सेम में देखने मिलते हैं। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से टिक जो है आपके लिए टिप था। बढ़िया, ये सारे कॉन्सेप्ट समझना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, सो ये है कॉन्सेप्ट आप कहाँ स्टडी कर पाओगे, जैसे मैंने बोला कि आपको रेफरेंस बुक रेफर करोगे आपको डिटेल में समझेगा। B R Patil is the best book for B double E या बी ट्रिपल ई आप बोल सकते हो, बी आर पाटिल याद रखो, नाम मत भूलना आप। ओके, कॉलेज में जाओगे, लाइब्रेरी कार्ड इशू करोगे, सबसे पहले ये बुक रेफर जो है बुक करना, क्योंकि सबसे पहले ये बुक खत्म हो जाती है कॉलेज में, क्योंकि वहाँ पर भी क्वान्टिटी लिमिटेड होती है ना। ओके, तो बी आर पाटिल याद रखो, किसके लिए, बी डबल ई के लिए। ओके, नेक्स्ट, हाँ, और ये, ये सर ये क्या आ गया, engineering fix, physics F E C था, एफ ई एल कैसे आ गया? आपको शायद याद, अपने साथ गौर भी नहीं आया हुआ, मुझे पता है। एफ ई सी का मतलब होता है course, first of first year engineering course, okay, that is written के लिए, और ये प्रैक्टिकल के लिए। तो हाँ, आपके सारे सब्जेक्ट के प्रैक्टिकल भी होने वाले हैं। तो ये सारे एक्सपेरिमेंट के लिस्ट है। ओके, इसमें से ऑलमोस्ट टेन एक्सपेरिमेंट आपको कराए जाएंगे और एट द लास्ट टाइम पे आपको एग्जाम्स के लिए एक या दो दिया जाएगा। ओके, यहाँ पर देखिए पहले से लिखा हुआ है एनी फाइव। ओके, ठीक है, मैंने टेन बोला, बहुत सारे कॉलेज में ज़्यादा कराते हैं, बट हाँ बहुत सारे कॉलेज मतलब मिनिमम फाइव तो सारे कॉलेज में कराया जाएगा अकॉर्डिंग टू इनके सेटअप, जो भी कॉलेज में जो सेटअप है उसके अकॉर्डिंग। तो फाइव मिनिमम को कराया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपके, हाँ इसके ऊपर मार्क्स भी है। टर्म वर्क जो जैसे मैंने बोला था टर्म वर्क, वो टर्म वर्क इस प्रैक्टिकल के ऊपर होता है। प्रैक्टिकल के आपके जनरल होंगे, फाइल्स होंगे, या तो जनरल होगा या तो फाइल होगा, दोनों में से एक। तो उसमें आपको सारे एक्सपेरिमेंट, जैसे आप फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए कैसे आप करते थे, जनरल पूरा मेंटेन करते थे इलेवन ट्वेल्थ में, वैसे ही आपको यहाँ पर हर एक सब्जेक्ट का जनरल या फाइल्स होता है, वो आपको हर एक एक्सपेरिमेंट टाइम से कंप्लीट किया जाता है। नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट स्टार्ट होने के पहले पहले वाले एक्सपेरिमेंट का रिटर्न अप्स जो भी होगा, राइट अप्स, वो कंप्लीट करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। Topics आप देख लो, Topics एनी फाइव आपके कॉलेज में कराया जाएगा, वो आपको प्रेफर करना है। नेक्स्ट केमिस्ट्री, या केमिस्ट्री में भी एक्सपेरिमेंट होंगे, बड़ा मजा आता है। बट आपको मैं बता दूं, ये एक्सपेरिमेंट करने में बड़ा मजा आता है। Engineering is a journey full of joy, you you will enjoy if you will take interest in a study. ऐसा आप मत करो कि अब मैं सी एस पढ़ रहा हूँ, I T पढ़ रहा हूँ, मुझे कोडिंग प्रोग्रामिंग आनी चाहिए, या मैकेनिकल है तो मुझे मैकेनिक्स ही आनी चाहिए। सारे सब्जेक्ट्स पढ़ो, आप इंजॉय करो। सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है, बहुत ज़्यादा एकदम एप्लीकेशन बेस होता है, बड़ा मजा आता है पढ़ने में। आप अगर इंटरेस्ट लोगे तो इंटरेस्ट लोगे इंजीनियरिंग उतना ही बेस्ट होगा और आपका उतना अच्छा स्कोर आएगा। बट इंटरेस्ट नहीं लोगे, सिर्फ जाना है बस अटेम्प्ट करना है, लाइक अटेंडेंस करोगे तो फिर मज़ा नहीं आने वाला गाइस। तो एकदम फ्रेंड्स होने वाला है, फ्रेंड सर्कल रहने वाला है आपका। ओके, Topics को एंजॉय करो, स्टडी करो, कॉन्सेप्ट समझो, बिकॉज इंजीनियरिंग में आ स्कोर कोई भी कर लेता है। लास्ट के दो साल, दो चार साल के पेपर उठाओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहाँ पर मिल जाते हैं, वो प्रिपेयर करो, एटी में से सिक्सटी सेवेंटी आराम से आ गया, no need to worry. But या कॉन्सेप्ट को समझना, उसे एंजॉय करना, उसका एप्लीकेशन समझना is what engineering is. Okay, तो इंजीनियरिंग जो भी बोलता है भाई फालतू है या बेसिक है या ये बोरिंग लगता है, आठ आठ घंटा कौन पढ़ेगा, अगर आप टॉपिक में इंटरेस्ट लोगे, कॉन्सेप्ट समझोगे, टीचर ने क्या पढ़ा है उस पर फोकस करोगे, फ्रेंड्स होंगे, सर्कल्स होंगे, ग्रुप होगा, सबको साथ में एंजॉय करोगे, engineering is a full of joy, बड़ा मजा आएगा। तो that is next is what engineering mechanics के एक्सपेरिमेंट, ये सारे आठ एक्सपेरिमेंट है और यहाँ पर सिक्स एक्सपेरिमेंट मिनिमम आपको कराए जाएंगे। ओके, नेक्स्ट ये जो है ये उसके प्रैक्टिकल सेशंस है। ओके, और हाँ ये क्या है मैं बताता हूँ, जैसे कि कुछ कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट होते हैं जैसे मैकेनिक्स हो गया, तो ये जो है हर एक, जैसे कि आपने कोई भी पर्टिकुलर फॉर्मूला पढ़ा, थियरम पढ़ा, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट होगा, साथ ही में उसके ऊपर जो है न्यूमेरिकल्स होते हैं। तो उस एक्सपेरिमेंट पे जब भी कोई, जैसे फॉर एग्जांपल आपने फर्स्ट एक्सपेरिमेंट लिया, वो एक्सपेरिमेंट करोगे, उसका प्रैक्टिकल करोगे, करने के बाद उसके बेस जो भी न्यूमेरिकल्स होंगे वो भी आपको करने होंगे। तो हर एक टॉपिक पे कितना न्यूमेरिकल वो दिया गया है। तो फर्स्ट टॉपिक है उसके ऊपर कॉपलर के ऊपर फोर न्यूमेरिकल मिनिमम होने चाहिए, इसके ऊपर थ्री न्यूमेरिकल होने चाहिए, और कॉलेज वाले उससे ज़्यादा ही कराते हैं, नो नीड टू वरी। और ये न्यूमेरिकल से आपको समझ में आता है कि उस प्रैक्टिकल का एक्चुअल एप्लीकेशन यूज क्या है और कहाँ पर हो सकता है, कौन से फील्ड में, इंडस्ट्री में हो सकता है। Okay, so that is a thing. So वो आपको जरा सा केयर करना होगा कि यहाँ पर मैकेनिक्स आ गया तो आपको एक्सपेरिमेंट, न्यूमेरिकल सब साथ में आपको साइमल्टेनियसली करके आगे लेके आना है, और साथ में थियरी लेक्चर्स भी होंगे उसमें भी। तो थियरी लेक्चर, प्रैक्टिकल और एक्सपेरिमेंट ये सारे एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। ओके, तो जो आप चैप्टर थियरी समझोगे उस चीज़ का प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन आपके प्रैक्टिकल लेक्चर में होगा। ओके, और उसके बेस में न्यूमेरिकल भी प्रैक्टिकल में होगा और थियरी में भी होगा आपको। सो इस तरह से इंजीनियरिंग सब एक दूसरे से रिलेट करके एक तरह से आपको थियरी प्लस एप्लीकेशन दोनों उसका समझाया जाता है, पढ़ाया जाता है। तो ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इसके ऊपर आपको टोटल देखिए यहाँ पर फिफ्टीन एक्सपेरिमेंट्स है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और आठ जो है मिनिमम है, मिनिमम एट आपको कॉलेज में कराए जाएंगे, जिसमें से super theorem, Mason nodal, Thevenin's, Norton, power transfer, ये सब मिनिमम, ये तो मिनिमम वाले में आएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है बी डबल का, तो ये पाँच छः कराए ही जाएंगे उसमें से, उसके बाद ये सब, तो ये हो गया। ओके, सो आई थिंक मैं एट द एंड पे आ चुका हूँ। तो ये सारे सब्जेक्ट के मैंने आपको गो थ्रू किया, ओवरव्यू दिया। आप बोलोगे सर वर्कशॉप का आपने नाम लिया था, हम लोग ने बचपन में भी कुछ नहीं पढ़ा इसके बारे में, तो यहाँ इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसके कुछ एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, पूरा आपको डिटेल एक्सप्लेन किया जाता है, जैसे कि एक गराज में कोई वर्कर कैसे वर्क करता है, ओके, बेसिक से लेकर एकदम प्रैक्टिकल, बेसिक भी उसका प्रैक्टिकल में होगा, इसमें थियरी वेरी कुछ होगा ही नहीं। वैसे वर्कशॉप है, वर्कशॉप आपको इंजीनियरिंग का बेसिक प्रैक्टिकल देता है, आपको हर एक चीज़ से, हर एक टूल्स को हैंडल कैसे करते हैं। तो यहाँ पर देखिए trade one, trade two, trade three, trade four, trade five, जैसे वहाँ पर मॉड्यूल थे, यहाँ पर ट्रेड है। ट्रेड मीन्स वो पर्टिकुलर आपको उस चीज़ पे काम करना है। तो फर्स्ट है फिटिंग, ओके, तो फिटिंग पे आपको काम करना है। फिटिंग में आपको chipping, cutting, filling, marking, centre punching, drilling, tapping, ये सब सिखाया जाएगा। ये सब जो ये होता है एक्चुअली फर्नीचर जॉब जो होता है पूरा, उसमें पूरा होता है। तो ये सारी चीज़ें जो बेसिक्स है, ओके, ये सारे इंजीनियरिंग के बेसिक है जो आपको कराए जाएंगे और आपको सीखना है। और गाइज सबसे ज़्यादा मज़ा वर्कशॉप में आता है, आप बिलीव नहीं करोगे वर्कशॉप में जाना आपके, क्योंकि वहाँ पर इंस्ट्रक्टर आएंगे, इंस्ट्रक्टर आपको बताएंगे ऐसे ऐसा करना है। फिर पूरा टू आवर्स आप और आपके फ्रेंड्स और आपका जो भी जॉब असाइन किया जाएगा वो करते हैं। किसके एक को नहीं आता है, दूसरे ने हेल्प किया, दूसरे को नहीं आता, तीसरे ने हेल्प किया। बहुत सारे वहाँ पर टूल्स ऐसे रखे जा रखे गए होते हैं इंजीनियरिंग के कि इंटरेस्ट होता है इससे क्या कर सकते हैं, इससे क्या होता होगा।
तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है। सबसे इंटरेस्टिंग मेरे ख्याल से मुझे तो वर्कशॉप में मज़ा आता था, क्योंकि वहाँ पर प्रैक्टिकल जॉब होता था और समझ लो दस फ्रेंड है, उसमें से किसको नहीं आ रहा, आपको आ गया तो आप एकदम हीरो बन जाओगे, सब आपके पास ही आएंगे पूछने के लिए। क्योंकि ये it's not like theory subject कि कोई भी कर लेगा यार, कोई भी रट्टा मार के कर सकता है, नहीं, it's practical job. Workshop is totally practical. तो इसमें कोई एक या दो स्टूडेंट होते हैं जो एकदम इंस्ट्रक्टर का एक एक इंस्ट्रक्शन केयरफुली लिसन करता है, उसके ऊपर एग्जीक्यूट करता है, तो उसका बेस्ट उसको समझ में आता है और उसका जॉब पहले करके डन होता है, तो वो सबके लिए हीरो बन जाता है। और पूरे क्लास का ऑलमोस्ट फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी स्टूडेंट का वर्कशॉप एक साथ होता है। वेयर अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैकेनिक्स की बात करो तो वहाँ पर आपको एक क्लास अगर सिक्सटी बैच का है तो ट्वेंटी ट्वेंटी के पार्ट में वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और एक प्रैक्टिकल में सिर्फ ट्वेंटी स्टूडेंट होंगे। बट वर्कशॉप में ऐसा नहीं होता है, पूरा क्लास एक साथ होता है, ओके, या एटलीस्ट टू ग्रुप होता है, थर्टी थर्टी का ग्रुप ऐसा। तो बड़ा मज़ा आता है उसमें, एकदम पूरा प्रैक्टिकल होता है उसमें ना, तो प्रैक्टिकल करने में बड़ा मज़ा आता है। आप सब भी प्रैक्टिकल में इंटरेस्टेड होते हो तो वहाँ पर देखिए ये सारे चीज़ें होती है, ओके। आप ये सर्च करोगे यूट्यूब पे तो भी आपको मिल जाएगा। और male female joint, drilling, tapping, filling, ये सारे आपको चीज़ें सिखाई जाएंगे। नेक्स्ट हार्डवेयर, और यहाँ यहाँ पर कुछ Topics कंपलसरी दिए हुए वो आपको सिखाया ही जाएगा और वो आपको आना भी चाहिए, ओके। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको वेल्डिंग भी आता है, वेल्डिंग भी सिखाया जाता है। वेल्डिंग के बहुत सारे कॉलेजेस में सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन होते हैं because it's risky and थोड़ा सा केयर करना पड़ता है, तो बहुत सारी जगह पे सिर्फ डेमोन्स्ट्रेट करते हैं कि भाई आप देख लो ऐसा किया जाता है बस। अदर बहुत सारे कॉलेजेस में आपको अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, आपको वेल्डिंग हाथ में दिया जाएगा, बोलेंगे ऐसे ऐसे परफॉर्म करो, तो इसमें थोड़ा सा केयर करना। बट हाँ, ये फर्नीचर वर्क जो है, hardware hardware networking is interesting, इसमें पीसीज वगैरह जो है वो सब असेंबल असेंबल किया जाता है, उसमें डिटेल दिया जाता है। फिटिंग टोटली फर्नीचर वर्क है, ओके, वो भी कुछ रिस्की नहीं है, बहुत मज़ेदार है। प्लम्बिंग, ओके, प्लम्बिंग टूल्स है वो सब भी आपको सिखाएंगे। एल्बोटी क्या होता है, कपलिंग क्या होता है एंड ऑल। एंड लास्ट जो है मशीन शॉप। ये सारे प्रैक्टिकल होने के बाद आपको इसका प्रैक्टिकल एग्जाम भी होता है, जनरल भी पूछे जाते हैं। तो एट द एंड आपको जैसे ये पाँच छः ट्रेड है, इसमें से कोई भी एक या दो जॉब आपका आपको बेसिक पूछा जाएगा या करके देने पड़ेंगे। और एट द एंड आपको ये फिटिंग में आपने जो भी बनाया पूरे इसके एटलीस्ट दो या तीन सेशन होंगे, मतलब तीन चार हफ्ते में, दो दो हफ्ते में या तीन हफ्ते में एक ट्रेड कंप्लीट होता है, ओके। तो उसका एक जॉब होगा, उसका एक मतलब पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट रेडी होगा, टू में प्रोडक्ट रेडी होगा, ओके। तो ये दो प्रोडक्ट आपको at the end of semester आपको सबमिशन करना पड़ता है, उसके ऊपर आपके स्कोर्स होते हैं, उसके आप उसके ऊपर आपके स्कोर्स होते हैं, मार्क्स होते हैं, ओके। तो जर्नल आपको मेंटेन करना पड़ता है। तो इस तरह से मैंने सारे ऑलमोस्ट सारे Tips जो मुझे देने थे दे दिए। बट हाँ, आप ऑफकोर्स इंजीनियरिंग में आए हो नहीं हो, जैसे मैंने बताया कॉलेज में जाने के पहले ग्रुप बनाओ, कॉलेज में जाओगे ग्रुप बनाओ, आठ दस जन का ग्रुप बनाओ, ग्रुप में स्टडी करो, ग्रुप में इंजॉय करो, लेक्चर्स इंजॉय करो, okay. Full day full of entertainment होना चाहिए। It's like it's your second home, it's not like a college, okay. So full enjoy करना, ऑल द बेस्ट गाइस। कोई भी डाउट डिफिकल्टी हो तो Amit Choudhary career guide तो है आपके लिए हमेशा अवेलेबल है। आप टेलीग्राम इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, कोई भी डाउट है तो I will clear that as soon as possible. और आपका रिवाइज Syllabus कौन सा है आप याद रखो। ओके, और मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, कमेंट करें, मैक्सिमम स्टूडेंट तक शेयर करें, बिकॉज ये आपको कहीं और नहीं बताने वाला है। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगले गाइस में, अगले टॉपिक में। हाँ, कोई और टॉपिक के ऊपर वीडियोस चाहिए तो आप जरूर करें, आ, मुझे मैसेज करें टेलीग्राम इंस्टाग्राम पे। और हमारा हाँ टेलीग्राम ग्रुप भी है Amit Choudhary Career Guide, उसको ज्वाइन कर ले, वहाँ पर वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट आते हैं। और हमें शेयर करें वीडियो और सपोर्ट करें। चलिए गाइस, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye guys.